जूनियर स्कूल की इमारत हुई जरजर जिला सिच्छा विभाग कर रहा अंदे की हो सकता है किसी दिन बड़ा हाथ सा सिच्छक और बच्चों में दहसत जनपद इतावा के जस्मंट नगार ब्लागचेत के गाओ फकीरी मड़या के प्राइमरी स्कूल जिसमें कच्छा छे से आठ तक के ससतर वच्चे बैट कर सिच्छा ग्रयाड करते हैं जिस छट के नीचे बच्चे पढ़ते हैं वो से स्कूल की पूरी विल्डिंग जरजर हो चुकी है पिलार से लेकार्चा दीबार ताग चारो तरप से स्कूल की विल्डिंग चटक चुकी है अगर जिलात बेसिक सिच्च बिभाग की यही अंदेखी रही तो किसी दिन बड़ा हाथ सा हो सकता है बेल्डिंग जरजर होने के कारण अध्रापकों और बच्चों में देहसत कमाओल है जिसका सीधा असर उनकी पढ़ाई पर पढ़ रहा है जूनियर स्कूल के हेड मास्टर लेकराज राजपुत्र बताया कि बेसिक सिचार्ज कारी बियासे इतावाकों में कई बार लिकिस सिकायद दे चुका हूँ लेकिन अभी तक इस ओर कतई ध्यान नहीं दिया जा रहा है और ये बिल्डिंग आज से नहीं बलकि साल 2018 से अभी तक इसी हालत में पढ़ी हुई है फिर भी अभी तक कोई सुंबाई नहीं हुई है जिस कारल मैंने स्वेम ये फैसला लेकर अपनी बाप बच्चों की सुरच्चा को ध्यान में रखते हुए प्राइमरी स्कूल के हेड मास्टर रिसी कंसानजी से अंडोत कार दो कमरों में अपने तीन कच्चा छे, साथ, आठ चला रहा हूँ जिस कारल एक ही कमरे में दो कच्चाओं के बच्चे ठीक धंग से नहीं पढ़ पा रहे हैं लेकिन में क्या करो, मेरी भी मजबूरी है, जिला प्रसासिम की तरफ से हमारी सिपारिस पर कोई अमल नहीं किया जा रहा है एक ही कमरे में दो कच्चा कैसे पढ़ेंगे बच्चे, बेसिक सिच्चा विवाग कर रहा बच्चों की जीवन से खिलबाव जूमियर हाई स्कूल फकेरी मड़या के बच्चे, प्रात्मिक बिद्दाले, यानी एक सिपंच तक के स्कूल बिल्डिंग, एक कमरे में कच्चा छे बस साथ के बच्चे एक साथ पढ़ने को मजबूर है आखेर करें भी तो क्या जिला सिच्चा विवाग का रवया जो दीला है एक सिच्चक के भरोसे 6-8 तक के ससतर बच्चों का भबिस भगवान भरोसे चल रही है जिले की सरकारी स्कूल में की सिच्चा लेकिन फिलाल छे मैने से ज्यादा का समय हो गया है लेकिन सिचकों की तैनाती इस स्कूल में नहीं की गई है और एक ही सिचक के भरों से चल रही है तीनों कछाएं जबकि तीनों कछाओं में कुल से सित्तर वच्चे हैं अब ऐसे में जिला सिच्चा विवाग नोनी हालों के आज कितना घटिया खेल खेल रहा है भगबान ही मालिक है ग्राम प्रदान द्वारा नहीं लगवाई जा रही इस स्कूल में टायल सुभास साप सपाई जैसी विबस्ता पर नहीं तिया जा रहा ध्यान ग्राम पंचेद बाउत की ग्राम प्रदान सौनी आदब पत्नी आसिस आदब की द्वारा फकेरी मड़ेया गाउं से लेकर स्कूल तक कतई कोई कार नहीं कराय जा रहा है सरकार के आदेश पार स्कूल में लगने वाली टायल्स भी नहीं लगाई जा रही है अध्यापकों ने बताया कि स्कूल केंपस में दो हेड़ पंपों की आवस सकता है लेकिन मेरे कहने के बाब जूद भी जूनियर हाई स्कूल के बच्चों को पानी पीने के लिए हेड़ पंप नहीं लगाया गया है तमाम ऐसे आवस्यकार हैं जो ग्राम पंचयत के अंतरगत आते हैं वो इस्कूल में नहीं कराये गए हैं हम अध्यापकों के कहने के बाद भी यहां इस्कूल के अंदर काम नहीं कराया जा रहा है आज हम वजूद हैं अकीर मढ़ियांट परस्व जाहां पर सिच्चकों को और बच्चों को प्रक्षे सिकायत मेली है कि यहां विध्यालय में विध्यालय जी की चार विवारी से लेकर और कमरों तक की विलस्ता जो है शही नहीं है को Remo कर जो हैं विद्ड comprehensive की चारे क कई वारी बने खराव के हैंडिềमें गहां ऑफिससे लेक्रव और बच्च्त पीठा भी नहीं सकते कभी बिल्डिंग जिसकि में अबने सम्बंदंत अधिकारी कध्याई Ett larg जिविला वैसे inch शिच्च अधिकारी विशर्यान को कई वार लेकिन आज तक कोई भुलागी अधिकारी जाज करने के लिए नहीं है, हमारे बच्चे परेशान हैं, हमने प्रासम विध्याले में तो कमरों की विवस्ता की है, लेकर फिर भी उप्वर्राप विवस्ता नहीं है, और यहां पर खाना बनाने के लिए कोई रस्वय भी नहीं ह और बच्चों के पाने पीने की लिए ना तक कोई रने के वाटर की विवस्ता है, ना कोई हेंटब है, जिसकी सुचरा हम ग्राम प्रतां स्रीमते सौनी आदब को कई बार दे चुके हैं, उन्होंने भी कभी उच्चित नहीं समझा कि हमारे पाने की विवस्ता की जाए, और हम निवेदन कर दे हैं कि हमारी बात उपर तक जाए और हमारे बच्चों के लिए विवस्ता की जाए, और अध्यापकों के संद्रम में कहना चाहुआ, मेरे विद्याले में समय पंजीक चार्तों की संक्या 707 है, जिसके सापेच मातर एक अध्यापक हैं, और अध्यापकों के अवाहम हैं, बच्चों की पर्याप उप्से की किलास नहीं चला जा रही है, भिसराओं की ध्यान में रखते हुए, मैं अपने को अस्वर्त पा रहा हूँ, कापी प्रयास करता हूँ, लेकिन बच्चों को संतुष्ट नहीं कर पा रहा हूँ, अत्य मैं मैं मामी जिला व जो बच्चे आए, पूरी क्यांपस है, जूर्म रखते हुए, तो उसके लिए एक पा सेट बंक है, उसमारी कभी पानी रखता जाता हूँ, जो समर सेवल की तनकी लगे हुए थी, वो पानी में आधी में लगी है थी, इसको भी उड़ा के अंतर अग्यास टूल लेकिता, और जिस तरीके से देखा जाए, कि आँपर बच्चां का जो खाना है, वो भी यह स्कूले के नहीं बन दा है, जो स्कूले के अब पास का पनेक्शन नहीं है, हम तिन रखता बार आपने देखते हुए, और कायद बदी अग्यार का पूपने, जूनियर स्कूल की आपके पा काई से जो खाल में होगा रखते हैं, जूनियर के जो खाल में हैं, उन्हें पराएं महीं ??